किलंगाना में इस बार सियासी समीकरण बदलते नजरा रहे हैं अधिकतर एक्जिट पोल में जहां इस राच्छ में कॉंग्रेस की बड़ी जीत का दावा किया जा रहा है तो वहीं ओवेसी की पार्टी All India मजलिस से उत्यादल मुसलिमिन अपने मौचुदा सीटों को बचाने में कामियाब दिख रहे हैं लेकिन हैदरबाद से बाहर मुसलिम वोट बैंक को चोड़ कर कॉंग्रेस की तरफ जादा दिख रहा है ये बदलाव अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के लिहाद से कॉंग्रेस के लिए अच्छी खबर हो सकती है दरसल दे लंगाना में AIMAM BRS के साथ मिलका चुनाव लड़ती है ओवेसी हैदरबाद और उसके आसपास की सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारते हैं 119 सीटों वाल विधानसवा में इस बार भी ओवेसी ने सिर्फ नौ सीटों पर अपने उमिदवार उतारे बागी सीटों पर उन्होंने BRS को सम मर्थन दिया है लेकिन इस बार मुस्लिम वोट बैंक हैदरबाद से बाहर और वेसी से दूर जाता दिख रहा है CMK चंदरशेकर राव की विधानसवाद शेतर गजवेल में कई मुस्लिम वोटरों का मानना है कि केसियार और भाश्वा आपस में मिले हुए है ऐसे में BRS को वोट देने से BGP को मदद मिलेगी BRS को लेकर मुस्लिम वोटरों के मन में शक की कई वज़य है कुछ वोटरों का कहना है कि मुस्लिमान होने की नाते हमें केसियार से कोई समस्या नहीं लेकिन हमें संदे है कि वो BGP के साथ मिलकर काम कर रहे है कुछ समय पहले जब उनकी बेटी केक अभीता को कथी दिली शराब घोटाले में गिरफकार नहीं किया गिया था तब इस इस गडबर का संदे है तेलंगाना में बीजीपी अभी रेस में नहीं है और पार्टी यहां अपने जनाधार बढ़ाने में लगी है 2018 चुनाव में बीजीपी को महज एक सीट पर जीत मिली थी इस चुनाव में कॉंगरेस और बीज टकर की बाश्यरू से कही जा रही है अब अगर मुस्लिम वोट बैंक कॉंगरेस के साथ आता है तो इसका प्रोदर्शन बहतर हो सकता है अभी तक ओवेसी इस वोट में सेंथ लगा रहे थे इस वज़ो से कई सीटों पर कॉंगरेस को काफी का मंतर से हार मिलती रही है तेलंगाना में मुस्लिम अबादी करीब 45 लाग है यह तेलंगाना की कुल अबादी का करीब 13 प्रतिशत है तेलंगाना की 119 विधानसवा सीटों में से 45 सीट पर मुस्लिम वोटर निर्डायक भूमिका रखते है तेलंगाना में असुदिन ओवेसी की पार्टी सिर्फ हैदरबाद सीटी की मुस्लिम बहुल इलाकों में चुनाव लड़ती है बागी सीटों पर वो बेरेस के समर्थन करती है इस बार भी यही सिती है इस चुनाव में ओवेसी की पार्टी सिर्फ नौ सीटों पर चुनाव लड़ रही है ऐसे में बागी 110 सीटों पर जहां एयायमायम मैदान में नहीं है वहां भी अधिकतर मुस्लिम वोट ओवेसी के इशारों पर जा सकते हैं